जय हिंद। Abhyasonlineclass की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस नए वीडियो सेशन में मैं फिर से लेकर के आया हूं प्रैक्टिस सेट नंबर 18, जिसमें हम बाल विकास के महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। उसका नेक्स्ट सीरीज है। अगर आप अन्य पार्ट नहीं देखे हो तो आप उसको जरूर देख लीजिए, उसमें आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन किया गया है। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सेंट्रल टीईटी, cgtet, शिक्षक भर्ती की तैयारी, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। और इस चैनल में दोस्तों आपकी तैयारी से संबंधित ही वीडियो अपलोड की जाती है, तो बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए। इस वीडियो में हम दोस्तों महत्वपूर्ण एमसीक्यू को देखेंगे। देख सकते हैं आप इस तरीके का प्रश्न जो है दोस्तों कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप साथ ही साथ दोस्तों आप अपना आंसर जो है नीचे कमेंट बॉक्स में देते जाइए। तो दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन पेपर पर, तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना राइट आंसर जो है जरूर देते जाइए। अगर कमेंट करते नहीं बन रहा दोस्तों तो कॉपी पेन में आप नंबरिंग डाल दीजिए 1 2 3 और जो भी हो, और अपने मन में सोचिए कि राइट आंसर कौन सा हो जाए। सही मैं राइट आंसर बताऊंगा, अगर वो सही होता है तो राइट करिए, अगर गलत होता है तो गलत कर दिए, ठीक है। तो इस तरीके से अपना जो है खुद का स्व आकलन कर सकेंगे। चलिए दोस्तों पहला प्रश्न देखते हैं, मैकडूगल के अनुसार संवेगों की संख्या कितनी है? तो आप सभी को पता होगा दोस्तों संवेगों से संबंधित जिन्होंने अपनी अवधारणाएँ जो है वो है कौन है, मैकडूगल है। तो उन्होंने कितनी संवेग के बारे में बताया है? 3 बारे में बताया है, 9 के बारे में बताया है, 14 के बारे में बताया है या फिर 12 के बारे में बताया है। तो मैकडूगल के अनुसार जो है 14 संवेगों के बारे में बताया है। इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो कौन कौन सा संवेग है दोस्तों आप याद रखिए, जैसे भय, क्रोध, घृणा, आश्चर्य, स्नेह, विषाद, संरचनात्मक भाव, ठीक है। उसी तरीके से स्वामित्व का भाव, अकेलेपन की भावना, कामुकता, श्रेष्ठता की भावना, आत्महीनता, भूख, आमोद। आमोद मतलब क्या होता है, हास, ठीक है। तो इस तरीके के जो भाव है, संवेग हैं, वो व्यक्तियों के अंदर पाया जाता है। तो 14 संवेगों के बारे में बताया है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से मनोदशा का भाव है। तो दोस्तों मनोदशा का हमारी किस तरीके की होती है, इस बारे में दोस्तों उन्होंने बताया है कि कौन-कौन सा हो सकता है, अवधि है, है या फिर नवीनता है या फिर रुचि है या फिर आकार है। तो इसके लिए दोस्तों करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, आपकी रुचि, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों हमारी जो मनोदशा है वो किस पर डिपेंड करता है, हमारी रुचि पर ही डिपेंड करता है। अवधि मतलब कालावधि मतलब काम, कोई भी आ, काम है वो बड़ा है, कम, मतलब अधिक समय लगेगा, कम समय लगेगा, तो ये आप उनको देखकर ही आप समझ लेते हैं अरे यार इस काम को करने में अधिक समय लगेगा, तो कहीं ना कहीं वो आपकी रुचि पर ही डिपेंड करता है। तो नवीनता पर भी है ना, तो ये चीज़ तो नहीं है, इसको मैं नहीं सीख पाऊंगा, तो कहीं ना कहीं आपका अगर उस रुचि है तो आप सीखोगे, नहीं है तो नहीं सीख पाओगे। उसी तरीके से आकार, किसी भी काम करने का आकार को देख करके अरे ये तो छोटा है जल्दी हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं आपका रुचि से ही डिपेंड है ना। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पारिस्थितिक में अर्जित ज्ञान व दूसरी परिस्थिति में उपयोग कहलाता है। तो आप एक परिस्थिति से ज्ञान किए हुए अर्जित को दूसरी परिस्थिति के साथ क्या कर रहे हो, उपयोग कर रहे हो, तो क्या हो कहलाएगा, सीखने की विधि, सीखने में स्थानांतरण, सीखने का पाठन या फिर सीखने में रुचि। तो इसके लिए दोस्तों करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सीखने में स्थानांतरण। आप जो सीखे हैं वो एक जगह से अर्जित किए हुए दूसरे जगह क्या कर रहे हैं, उसका उपयोग कर रहे हैं, तो क्या क्या होगा, सीखने में स्थानांतरण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना ये अध्ययन का केंद्र बिंदु है। यह कथन किनके द्वारा कहा गया है? तो यह कथन शैफर के द्वारा कहा गया है, हैंडलिफ के द्वारा कहा गया है, ड्रेवर के द्वारा कहा गया है, फिर या फिर लैंडेल के द्वारा कहा गया है। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ड्रेवर के द्वारा जो है कहा गया है कि मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है। ठीक है, तो ये कथन किनके द्वारा कहा गया है? ड्रेवर के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिवृत्ति प्रत्य संप्रत्यय है। तो अभिवृत्ति संप्रत्यय क्या है? संज्ञानात संज्ञानपरक या फिर क्रियापरक, संयोगात्मक, संवेगात्मक परक या फिर ये सभी। तो इसके लिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसमें जितने भी अभिवृत्ति जो होती है हमारे अंदर वो पूरी तरीके से किस में होता है? अभिवृत्ति मतलब संज्ञान के रूप में होता है, क्रियात्मक रूप में होता है, संवेग के रूप में होता है, मतलब उपरोक्त सभी इसके लिए क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अभिवृत्ति किसी व्यक्ति, वस्तु या घटना के प्रति एक खास ढंग से अनुक्रिया करने हुए हमारी हमारी जो मानसिक तत्परता है उसको पूरी तरीके से क्या करता है? शामिल करता है। उसमें क्या क्या रहता है? आपका संज्ञानपन रहता है, क्रियात्मकपन रहता है और संवेगात्मकपन रहता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानसिक स्वास्थ्य और खाली स्थान में घनिष्ठ संबंध है। तो मानसिक स्वास्थ्य और खाली स्थान में क्या घनिष्ठ संबंध है? अभिवृत्ति में, स्वीकार्यता में, मापन में या फिर समायोजन में। तो इसके लिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएगा समायोजन में। तो मानसिक स्वास्थ्य और हमारे जो बीच समायोजन है उसके बीच क्या है? घनिष्ठ संबंध है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसके लिए क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरीके का जो है आपको प्रैक्टिस के लिए Abhyasonlineclass लाया है टेस्ट सीरीज़। तो दोस्तों Abhyasonlineclass आपके लिए लेकर के आए हैं टेस्ट सीरीज़, जिसमें अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं पेपर एक के लिए, पेपर दो के लिए, जिसमें आप है सोशल साइंस या फिर मैथ्स या फिर साइंस वाले हैं, तो उन सभी के लिए टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है। टेस्ट सीरीज़ में दोस्तों आपके लिए बेनिफिट मिलने वाला है कि इसमें जितने भी क्वेश्चन है सब vyapam के लेवल पर तैयार किया गया है। और दोस्तों आप अपना स्व आकलन इसमें कर सकेंगे। ठीक है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उस पर भी क्या होता है दोस्तों, डिपेंड करता है। तो बिल्कुल आप प्रैक्टिस कीजिए, टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर लीजिए। टेस्ट सीरीज़ के ये सब फायदे आपको मिलने वाला है। दोस्तों टेस्ट सीरीज़ में आपको क्या मिलने वाला है, रजिस्ट्रेशन इसके लिए ओपन हो चुका है, रजिस्टर हो जाइए। तो अगर आप पेपर एक का दिला रहे हैं दोस्तों तो आपको पेपर एक में पूरी तरीके से मिलने वाला है टोटल 20 प्रैक्टिस सेट मिलेगा, जिसमें आपको बाल विकास के चार सेट मिलेंगे, हिंदी के चार सेट मिलेंगे, गणित अंग्रेजी के चार सेट मिलेंगे, गणित के चार सेट मिलेंगे और पर्यावरण के चार सेट आपको मिलेगा। और प्रत्येक सेट में दोस्तों तीस तीस प्रश्न पूछा जाएगा। ठीक है, तो प्रत्येक प्रश्न जो है तीस तीस, मतलब प्रत्येक सेट में आपको तीस तीस प्रश्न जो है पूछा जाएगा। प्रत्येक प्रश्न जैसे टेस्ट दिलाओगे और पेपर को सबमिट करोगे, आपने कितना क्वेश्चन सही बनाया है, कितना क्वेश्चन गलत बनाया है, ये सभी आपको डिस्प्ले होगा। ठीक है, तो यहाँ पास जरूर इसको ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। अगर उसी तरीके से अगर आप पेपर टू के लिए ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपको बाल विकास, हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान और गणित के प्रत्येक के चार चार सेट इसमें मिलने वाला है। उसी तरीके से दोस्तों अगर आप सामाजिक विज्ञान है तो आपको बाल विकास, हिंदी, अंग्रेजी, सामाजिक विज्ञान वन, सामाजिक विज्ञान टू के प्रत्येक में आपको चार चार सेट मिलने वाला है। टोटल आपको दोस्तों प्रत्येक पेपर में आपको बीस बीस सेट जो है प्रैक्टिस सेट मिलने वाला है। अगर बात करें इसके प्राइस के लिए दोस्तों तो बहुत ही कम प्राइस है। कोई भी एक पेपर आप इसमें परचेस करते हो तो मात्र दोस्तों नाइन्टी नाइन रुपीज़ जो है इसका प्राइस है। बहुत ही कम प्राइस है दोस्तों, आप समझ सकते हैं।
इसमें इतने कम प्राइस में आपको कहीं पास भी टेस्ट सीरीज अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है। अगर दोनों पेपर आप इसको परचेस करते हैं तो 198 जो है आपको इसमें लगने वाला है, ठीक है। चाहे आपका सब्जेक्ट साइंस का हो सकता है या फिर दोस्तों आपका सोशल साइंस का हो सकता है, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है रजिस्ट्रेशन कैसे करें। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सिंपल सा है दोस्तों, आपको सिर्फ पेमेंट का यूपीआई करना होगा, चाहे आप फ़ोन पे कर सकते हैं, पेटीएम कर सकते हैं, कोई भी भीम यूपीआई कर सकते हैं या फिर गूगल पे कर सकते हैं इस नंबर पर सतहत्तर तेईस निन्यानवे चौबीस चौरासी पर। जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल होता है इसका स्क्रीनशॉट जो है इसी नंबर पर Whatsapp कीजिए सतहत्तर तेईस निन्यानवे चौबीस चौरासी पर। और पेमेंट सक्सेसफुल होने के पश्चात अपना नाम, एड्रेस और साथ ही साथ दोस्तों आपको कौन सा पेपर चाहिए वो ज़रूर बताइएगा। फिर तुरंत ही आपको जो है Whatsapp में पीडीएफ का के माध्यम से पूरा टेस्ट सीरीज़ का लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप आसानी से दोस्तों मात्र निन्यानवे रुपये में आपको 20 सेट जो है मिलने वाला है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी ये है आपके लिए प्रैक्टिस करने का मौका है, ठीक है, क्योंकि कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है तो प्रिपरेशन आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना जो है दोस्तों चांस होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। और बिल्कुल दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिए, लगातार मैं क्लास ले रहा हूँ तो बिल्कुल आप उसको पूरी तरीके से ज्वाइन कीजिए, वीडियो को पूरा देखा कीजिए, जो चीज़ समझ नहीं आता है नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर उसको देखा कीजिए, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुका है, रजिस्टर जल्दी हो जाइए और जल्दी से इसको परचेस कर लीजिए। चलिए हम लोग देख रहे थे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों हम देख रहे थे मानसिक स्वास्थ्य और खाली स्थान में घनिष्ठ संबंध, तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, समायोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभिप्रेरणा की अनुचित विधि कौन सा है। तो हमारे बच्चे में क्या करना है, अभिप्रेरणा बढ़ाना है, मतलब कोई भी चीज़ की क्या क्या करना है, उसको उत्साहित करना है। तो कौन सा जो है मतलब अनुचित विधि उनमें से कौन सा है। अगर आप क्या करते हो उसको प्रेरित करते हो तो दंड है, प्रशंसा एवं दोषारोपण है, प्रगति की जानकारी है या फिर प्रतिस्पर्धा की जानकारी है। तो इसके लिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा दंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भूख प्यास सुरक्षा की आवश्यकता सभी खाली स्थान प्रेरक हैं। तो हमारे शरीर में जो भूख लगता है, प्यास लगता है, हमारी जो सुरक्षा होती है वो किस पर निर्भर करता है, किस चीज़ के लिए प्रेरित करता है, वो है एक प्रकार का कृत्रिम, अर्जित, सामाजिक या फिर दोस्तों प्राकृतिक व स्वाभाविक। तो इसके लिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्राकृतिक व स्वाभाविक। तो हमें भूख लगना, प्यास लगना, ये सभी सभी प्राकृतिक है, है ना, लेकिन और हमारे हमें खुद की भी सुरक्षा करना है तो ये क्या हो जाएगा, पूरा स्वाभाविक बात है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है रुचि का संबंध है। तो रुचि हमारे पास जो संबंध है वो किससे संबंध है, योग्यता से, अवधान से, ए और बी दोनों से या इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा योग्यता और अवधान से दोस्तों रुचि जो है पूरी तरीके से संबंध है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। संप्रत्यय निर्माण का अंतिम सोपान कौन सा है। तो संप्रत्यय जो निर्माण है दोस्तों उसका अंतिम सोपान क्या है। तो हमारे लिए अंतिम सोपान क्या हो सकता है, पृथक्करण, विभेदीकरण, प्रत्यक्षीकरण या फिर सामान्यीकरण। तो संप्रत्यय निर्माण का अंतिम सोपान जो होता है वो क्या होता है, सामान्यीकरण। ऑप्शन नंबर फोर इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर इसी में पूछे संप्रत्यय निर्माण का प्रथम चरण कौन सा होता है तो क्या हो जाएगा आपका, पृथक्करण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों? वीडियो अच्छा लगा हो जरूर लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए। जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके जरूर पूछ लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में। और साथ ही साथ दोस्तों प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो अपलोड करके रखा है सिलेबस के अकॉर्डिंग, आप उसको देख लीजिए। ई वी ई वी एस का है आपका, हिंदी का है, पर्यावरण का है, सारी चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल है, साइंस का है, सोशल साइंस का, आप उसको ज़रूर देख लीजिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। Take care, all the best, जय हिंद।